Hi everyone, I wish कि आप सब बहुत अच्छे हैं एंड हमारे यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे Germany के बारे में। एक बहुत ही बड़ी ट्रैवलिंग को लेकर अपडेट है आप सभी के लिए। Germany ने ये अनाउंस किया है कि अगर आपने कोविशील्ड की दो डोजेज़ की वैक्सीन आपने ले चुके हैं और आपको 270 दिन से ज़्यादा हो चुके हैं तो आपको Germany में ट्रैवल करने में दिक्कत होगी, आपको टेस्टिंग भी करानी पड़ सकती है एंड क्वारंटीन भी होना पड़ सकता है Germany में आने पर। अगर आपको 270 दिन से कम हुए हैं तो कोई दिक्कत नहीं, आपने जो वैक्सीन ली है उसके सर्टिफिकेट के सहारे आप इजीली Germany में एंटर करके अपने जो भी प्लान्स हैं उसके अकॉर्डिंग आप Germany में रह सकते हैं। तो मैं चाहता हूँ कि ये ब्रेकिंग न्यूज़ आपको ऑनलाइन दिखा के एक्सप्लेन कर दूँ, उसके बाद आपको सब कुछ ईजिली समझ में आ जाएगा। सुनाओ, आप देख सकते हो अपनी स्क्रीन पर यह schengen visa इन्फो न्यूज़। ये बहुत ही रिलायबल न्यूज़ एजेंसी है शेंगन कंट्रीज़ के बारे में। इन्होंने यहाँ पे अच्छे से एक्सप्लेन किया हुआ है, आप पढ़ सकते हो। New rules now apply for entering Germany, यानी कि नए रूल्स अप्लाई हो चुके हैं Germany में एंटर करने के लिए। आप यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे लिखा है फरवरी थर्ड 2022, यानी कि लेटेस्ट अपडेट आप सभी के लिए। अब आगे पढ़ लेते हैं एग्जैक्टली इन्होंने क्या एक्सप्लेन किया हुआ है। यहाँ पे लिखा हुआ है following the recommendation of the European Commission the German authorities have decided to shorten the validity of vaccination certificates to 270 days. यानी कि ये बहुत क्लियर है कि जो, जो, जो यूरोपियन कमीशन है, यूरोप के अंदर यूरोपियन यूनियन का जो यूरोपियन कमीशन है, उनके रिकमेंडेशन को मानते हुए Germany की जो सरकार है, जो अथॉरिटीज़ है, उन्होंने डिसाइड किया है कि जो वैक्सीनेशन का जो सर्टिफिकेट है उसके जो वैलिडिटी है उसको 270 दिन कर दिया। यानी कि जैसे मैंने समझाया कि अगर आपने कोविशील्ड की डोजेज़ ली है तो अगर उसको 270 दिन से अगर आपके ज़्यादा हो गए हैं तो आपको दिक्कत होगी। आगे पढ़ते हैं दिक्कत किस तरीके से होगी वो आपको मैं बता देता हूँ आगे। यहाँ पे लिखा है the new rule on the vaccination passes entered into force on February first and affects everyone travelling within the EU. यानी कि जो नया रूल है वो वैक्सीनेशन का जो है वो एक फरवरी से लॉन्च हो चुका है, स्टार्ट हो चुका है, यानी कि, अ, फोर्स में आ चुका है। एंड वो जब भी आप यूरोपियन यूनियन की कंट्रीज़ में किसी में भी ट्रैवल करेंगे उसमें ये आपको ध्यान रखना है, ये रूल आपको फॉलो करना पड़ेगा। आगे पढ़ लेते हैं जो इंपॉर्टेंट चीज़ इन्होंने एक्सप्लेन की है ताकि आपको सब कुछ क्लियर हो जाए। यहाँ पे लिखा है in line with this proposed rule persons who reach Germany need to provide valid proof that they have received the last vaccine dose of a two-dose vaccination scheme within the last 270 days in order to be exempt from additional entry measures such as testing and quarantine requirement. तो बहुत क्लियर है, यानी कि जो अभी नया रूल इन्होंने स्टार्ट कर दिया है उसके अकॉर्डिंग अगर आप Germany में आते हो और जो आपकी जो लास्ट वैक्सीन है, यानी कि जो आपने लास्ट डोज ली है, उसके बाद ये दिन दिन काउंट करेंगे कि कितने दिन आपको हो चुके हैं। अगर उसके बाद अगर आपको 270 दिन हो गए तो आपको दिक्कत होगी, यानी कि आपको ये जो कहा है कि आपको टेस्टिंग करनी पड़ेगी एंड क्वारंटीन भी रिक्वायरमेंट्स को भी फॉलो करना पड़ेगा। बट अगर आपके 270 दिन से कम है तो आपको ना टेस्टिंग करानी पड़ेगी ना क्वारंटीन से गुजरना होगा। तो ये आपको ध्यान रखना है, बिल्कुल अपना चेक करना है वैलिडिटी कब आपने डोज ली थी, तो उसके हिसाब से आपको प्लान बनाना है ताकि आपको सब कुछ पता रहे। आगे इन्होंने लिखा हुआ है कि it is believed that persons who have been vaccinated more than 270 days ago will be considered unvaccinated when reaching Germany if they haven't yet received a booster shot. इसमें एक चीज़ आपको ध्यान रखनी है, अगर आपको 270 दिन से ज़्यादा हो गया, यानी कि आपको ये माना जाएगा कि आपने कोई वैक्सीन ली ही नहीं है, बट अगर आपने उसके बाद बूस्टर शॉट लिया है तो उसके बाद आपको कहीं ना कहीं राहत मिलेगी। तो बूस्टर शॉट बहुत ज़रूरी है। आगे पढ़ लेते हैं। Nonetheless, the German authorities have not yet given any information regarding booster doses and the corresponding interval times. So कहने का मतलब यह है कि अभी बूस्टर शॉट को लेकर ये बताया नहीं गया है कि उसके कितने दिन बाद आप ट्रैवल कर सकते हो, तो ये इन्फॉर्मेशन अभी भी इनकम्प्लीट है। Booster shot refers to the third vaccine that is given to persons who have already completed primary vaccination, यानी कि बूस्टर शॉट आज के टाइम में उसको मिलती है जिसने दो वैक्सीन की डोजेज ले चुके हैं। तो यानी कि इस चीज़ का भी आपको ध्यान रखना है। सो, यही थी ब्रेकिंग न्यूज़ जो आपको जानना बहुत ज़रूरी है अगर आप Germany में ट्रैवल करने का प्लान कर रहे हैं, अगर आप स्टडी वीज़ा पर आ रहे हो, अगर आप जॉब वीज़ा पर आ रहे हो, अगर आप स्पाउसेज हैं, फैमिली रीयूनियन वीज़ा पर आ रहे हो, तो एंड अगर आप बिजनेस मैन बिजनेस मैन हो, तो आप कोई भी आपका गोल है Germany आने का, प्लीज़ ध्यान रखना है कि 270 डेज़ से अगर आपको ज़्यादा होंगे तो आपको नए जो रूल है उसको फॉलो करना होगा, आपको टेस्टिंग भी करानी पड़ेगी, Germany में क्वारंटीन भी होना पड़ेगा। बट अगर 270 डेज़ से कम है तो आपको ईजिली एंटर Germany में करने दिया जाएगा एंड उसके बाद जो भी आपके गोल्स है वो कर सकते हैं। सो आई होप ये ब्रेकिंग न्यूज़ आपको पसंद आई होगी, तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन बटन को प्रेस जरूर करना, उससे आपको डेली Germany की लेटेस्ट वीडियो देखने को मिलती रहेंगी और आप अपनी नॉलेज को एनहांस कर सकते हैं। अगर आपको Germany में एडमिशन चाहिए बैचलर डिग्री में, मास्टर डिग्री में, तो आप हमें कॉन्टैक्ट कीजिए, हम आपका एडमिशन कराएंगे Germany की बेस्ट यूनिवर्सिटीज़ में। अगर आपको विजिटर वीज़ा अप्लाई करना है, टूरिस्ट वीज़ा अप्लाई करना है, अगर आपको आपको Spouse Visa अप्लाई करना है Germany का, तो उसके लिए भी हेल्प करते हैं। अगर आपको Job Seekers Visa अप्लाई करना है तो वो भी कर सकते हैं। एंड इवन हम जर्मन लैंग्वेज भी सिखाते हैं। तो हमारे पास सारे सोल्यूशन है, जस्ट आपको हमें कॉन्टैक्ट करना है, हम उसके बाद पूरी आपकी हेल्प करेंगे। अगर आपके कोई सवाल तो प्लीज़ आप हमसे इंस्टाग्राम के थ्रू पूछ सकते हो, सारे लिंक्स हमने डिस्क्रिप्शन में डाल दिए हैं। So now thank you so much, आपके कीमती टाइम का best of luck and take care always.